नमस्कार, Mradubhashi में आपका स्वागत है। मैं हूं तुषार और आप देख रहे हैं nine Prime Show. आज के शो में सबसे पहले बात करेंगे कि कृषि कानून पर Sharad Pawar कौन सा बयान देकर सुर्खियां बटोर रहे हैं। अगली बड़ी सुर्खी वैक्सीन से जुड़ी हुई है। भारत में अब पांचवी वैक्सीन को मंजूरी मिल सकती है। आखिर में बात करेंगे कि क्या बाइडेन प्रशासन की लापरवाही से कोरोना का डेल्टा वेरिएंट अमेरिका में तीसरी लहर लाने वाला है। कृषि कानूनों पर पिछले सात महीने से चले आ रहे विरोध प्रदर्शन के बीच केंद्र सरकार को पूर्व केंद्रीय कृषि मंत्री और एन सी पी चीफ Sharad Pawar का साथ मिला है। पवार ने गुरुवार को कहा कि कृषि कानूनों को पूरी तरह से खारिज नहीं किया जा सकता। हाँ, इतना जरूर है कि कानून के उस हिस्से में संशोधन करना चाहिए जिसको लेकर किसानों को दिक्कत है। एन सी पी चीफ ने यह भी कहा है कि महाविकास अघाड़ी सरकार ने मंत्रियों का एक समूह केंद्र के इस बिल के अलग अलग पहलुओं का अध्ययन कर रहा है। उत्तर भारत को फिलहाल गर्मी से राहत मिलने के आसार नहीं हैं। मौसम विभाग का कहना है कि पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तरी राजस्थान, उत्तर प्रदेश और नॉर्थ वेस्ट एम पी में अगले दो दिनों में गर्म हवाएं चलने के आसार हैं। मैदानी इलाकों में तापमान सामान्य से चार दशमलव पांच डिग्री ऊपर पहुंचने पर हीट वेव की स्थिति घोषित कर दी जाती है। Zydus Cadila ने अपनी कोरोना वैक्सीन जायकोव डी के इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए drug controller general of India से मंजूरी मांगी है। ये वैक्सीन बारह साल से ऊपर के लोगों के लिए है। इसमें फेज थ्री के ट्रायल पूरे हो चुके हैं और कंपनी का कहना है कि उसका सालाना बारह करोड़ डोज बनाने का प्लान है। जायकोव डी को मंजूरी मिलती है तो ये देश में पांचवी अप्रूव्ड वैक्सीन होगी। दो दिन पहले ही अमेरिकी कंपनी मॉडर्ना की कोरोना वैक्सीन को डी जी सी आई ने मंजूरी दी है। इससे पहले कोविशील्ड, कोवैक्सीन और स्पुतनिक वी को अप्रूवल मिला था। वैक्सीन के ग्रीन पास को लेकर भारत और यूरोपियन यूनियन में बहस छिड़ी हुई है। इस बीच गुरुवार को यूरोप के आठ देशों ने कोविशील्ड को ग्रीन पास देते हुए अपने यहां अप्रूव वैक्सीन की लिस्ट में शामिल कर लिया है। यानी इन देशों में कोविशील्ड के दोनों डोज लेने वाले भारतीयों को कोरोना नियमों से छूट मिलेगी। इससे पहले बुधवार को भारत ने यूरोप को चेतावनी दी थी। भारत ने साफ कहा था कि अगर यूरोपियन देशों की मेडिकल एजेंसी ने कोविशील्ड और कोवैक्सीन को ग्रीन पास में शामिल नहीं किया तो हम भी इन देशों के वैक्सीन सर्टिफिकेट को नहीं मानेंगे। बंगाल विधानसभा चुनाव के बाद से लगातार एक दूसरे के खिलाफ तीखे बयान दे रहे ममता बनर्जी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच आम की मिठास घुल गई है। बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और अन्य नेताओं को आम भेजे हैं। इसे ममता की मैंगो पॉलिटिक्स कहा जा रहा है। ममता बनर्जी ने राजनेताओं को बंगाल के मशहूर हिमसागर, लक्ष्मण भोग और मालदा आम भेजे हैं। ममता ने यह परंपरा दस साल पहले दो हज़ार ग्यारह में शुरू की थी, जब वह पहली बार बंगाल की मुख्यमंत्री बनी थी। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी को सौ साल पूरे हो चुके हैं। वहां की सरकार इसका सेलिब्रेशन कर रही है। ऐसा ही एक समारोह गुरुवार को हुआ। इसमें राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने भाषण दिया। उन्होंने धौंस दिखाते हुए कहा कि मैं शपथ लेता हूं कि चीन की मिलिट्री की ताकत को और बढ़ाऊंगा। हमारे मिलिट्री को हम वर्ल्ड क्लास बनाएंगे। उन्होंने कहा कि वह दौर अब हमेशा के लिए जा चुका है जब कोई भी देश चीन को धमकाकर चला जाता था। अमेरिका में तेजी से फैलता डेल्टा वेरिएंट और वैक्सीनेशन की धीमी रफ्तार ने बाइडेन प्रशासन की नींद उड़ा दी है। हर दो हफ्ते में डेल्टा वेरिएंट के मामले दोगुने हो रहे हैं। अब अमेरिका में नए केस में इस वेरिएंट की हिस्सेदारी बीस प्रतिशत तक पहुंच गई है। काइसर फैमिली फाउंडेशन सर्वे के अनुसार अमेरिका की बत्तीस प्रतिशत आबादी टीकाकरण के खिलाफ है। बाइडेन प्रशासन के एक अधिकारी बताते हैं कि वैक्सीनेशन की स्पीड बढ़ाने के लिए लगातार सभी पचास राज्य सरकारों द्वारा शुरू किए गए प्रोत्साहन प्रोग्राम जैसे नगद राशि, पुरस्कार, लॉटरी व्यवस्था पूरी तरह से नाकाम रही है। ऐसे में बाइडेन प्रशासन ने नई लहर से बचने के लिए अपनी नई नीतियां तैयार की है। आज के लिए इतना ही। अगले शो में फिर हाजिर होंगे देश विदेश की बड़ी सुर्खियों के साथ। तब तक देखते रहिए Mradubhashi.